Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
Brain bust में आपका फिर एक बार स्वागत। उम्मीद करते हैं कि आप इस प्रोग्राम को जिस तरीके से देखते हो, पसंद करते हो, आपके कमेंट्स आते हैं, बड़ा अच्छा लगता है। लेकिन एक रिक्वेस्ट है आप लोगों को कि आप इस चैनल को यूट्यूब के ऊपर ज़रूर सब्सक्राइब करें। देखिए, उससे क्या होता है कि व्यूअरशिप तो चलो आप हैं ही, लेकिन फिर भी जो और संस्थाएं हैं उनको पता लगता है कि ये यूट्यूब के ऊपर जी कितने लोगों ने इनको सब्सक्राइब किया हुआ है। इसके साथ साथ हम एक नया प्रोग्राम शुरू कर रहे हैं नेक्स्ट फ्राइडे से। आप तैयार रहिए, हिंदुस्तान के रात के 10 बजे के टाइम के मुताबिक यहाँ का साढ़े बारह का टाइम होगा। हम आपके साथ लाइव चैट करेंगे सुपर चैट पे। आपको नंबर होंगे, आप हमें क्वेश्चन पुट कर सकते हैं और हम आपको लाइव उसका जो जवाब देंगे उसी वक्त। तो नेक्स्ट फ्राइडे प्लीज़ नोट करिए कि हम आपके साथ लाइव टीवी के ऊपर, लाइव चैट के ऊपर आपके साथ बातचीत करेंगे। होपफुली आप ज़रूर इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, क्योंकि आपके जो कमेंट्स होते हैं वो तो बहुत अच्छे लगते हैं, क्योंकि आप ताहिर साहब को बहुत पसंद करते हो। लेकिन अब टाइम आ गया कि थोड़ा सा इस टीवी प्रोग्राम को आगे आपके बीच में लेके जाया जाए। आपकी पार्टिसिपेशन जो है वो कमेंट्स से हटकर अब टीवी पर आनी शुरू हो जाए। तो इसलिए हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं कि नेक्स्ट फ्राइडे को we will have a live chat with all of you 10 PM of your time in India, 9:30 Pakistan and then other times. तो प्लीज़ आप नोट करिए नेक्स्ट फ्राइडे से। TAG TV जो है वो आपकी सेवा में हाजिर है पिछले कई सालों से। हमारी पूरी ये कोशिश होती है कि हम आजकल के जितने भी लेटेस्ट से लेटेस्ट इश्यूज़ हैं वो आपके साथ डिस्कस करें, क्योंकि आपका और हमारा जो पिछोकड़ है वो है साउथ एशियन। नेचुरली जो इंडियन सब कंटिनेंट है, किसी वक्त तो बहुत बड़ा ये कंटिनेंट होता था, इसीलिए उसका नाम इंडियन सब कंटिनेंट पड़ा था। खैर उसके बीच में से फिर अलग अलग कंट्रीज़ हो गए, अफ़गानिस्तान, फिर Pakistan बना, बर्मा भी बीच में से चला गया, हाँ जी, बांग्लादेश बन गया, श्रीलंका पार्ट ऑफ India का था, Nepal was a part of India. तो ये सारे जो सब कंटिनेंट था, हमारी फोकस ये होती है कि इस वक्त उस सब कंटिनेंट के ऊपर बहुत चैलेंजेस हैं, तो उन चैलेंजेस को आपके सामने लेके आए और आप उसमें पार्टिसिपेट करते हो। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
आज दो तीन बातें हैं बहुत ज़रूरी। एक बात तो ये है कि अगर आपने भी वो ज़रूर देखी होगी, जो Pakistan के प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान साहब, उन्होंने रिसेंटली पिछले कुछ दिनों में एक मीटिंग कॉल की बिज़नेस लोगों की, और वहाँ पर वो बाकायदा उन्होंने, मैंने वो सारी जो है उनकी वो मीटिंग की वीडियो देखी है, उसमें उन्होंने ये कहा कि देखिए Pakistan जो है ये कंगाल हो गया है, हो नहीं रहा, उन्होंने कहा हो गया है। उन्होंने कहा कि मैंने इसलिए आज सबको आपको यहाँ पर बुलाया कि जो हमारा रेवेन्यू है, जो हम पिछले सालों में हमें आया करता था, उससे अब सिर्फ 40 परसेंट रह गया, 60 परसेंट रेवेन्यू ख़त्म हो गया। और हम लोग ये चाहते हैं कि किसी ना किसी तरीके से ये रेवेन्यू बढ़े। उन्होंने कहा कि जितना रेवेन्यू आज आ रहा है, एग्जैक्ट उनके वर्ड्स हैं कि उसमें से आधा रेवेन्यू जो है हमारी किस्त में निकल जाता है, जो कि हमने कर्जा लिया हुआ है, और आधा जब रह जाता है तो उससे हम क्या काम कर सकते हैं। फिर पॉलिटिशियन आप जानते हो, हिंदुस्तान हो, Pakistan हो, बांग्लादेश हो, उनकी जेबें भी तो भरनी होती हैं ना। तो जब पैसा ही बहुत कम होता जा रहा है तो फिर कैसे कंट्री चलेंगे। उन्होंने कहा कि अगर हमने उधार उठाकर, उधार के पैसे जो हैं वो इंटरेस्ट ही देना है, तो फिर हम उधार भी क्यों उठाएं। That means कि वो ये बता रहे थे, उन्होंने यहाँ तक कहा कि देखिए मैं अपने घर में रहता हूँ, मैं प्राइम मिनिस्टर के घर में नहीं रहता, अब मैं अपने घर में रहता हूँ, और मैंने अपने घर में सामने सड़क जो थी बनानी थी वो भी मैंने अपने पैसों से बनवाई। उनका कहने का मतलब ये था कि जितने भी वहाँ पर बिजनेसमैन आए हुए थे, बिजनेस कम्युनिटी, वो ज़रूर इस बात पर ख्याल करें और कोशिश करें कि Pakistan को वो पैसा दें, रेवेन्यू बढ़ाएं। और जब मैंने आम Pakistan की बातें सुनी तो उन्होंने कहा कि पिछले दो साल में जब से इमरान खान साहब आए हैं, महंगाई इतनी हो गई है कि हमारी हिम्मत नहीं पड़ती है हम कोई चीज़ खरीद सकें। जब कोई कंज्यूमर मार्केट में से चीज़ें नहीं खरीदेगा तो बताइए मुझे रेवेन्यू कैसे बढ़ेगा। कंज्यूमर जो इकॉनमी चलती है वो कंज्यूमर के सिर पर चलती है। जो इकॉनमी का गोल सर्कल है वो इनका, उनके कहने के मुताबिक अब आधा हो गया। अगर दो साल में इन्होंने यही कमाई की है तो फिर मैं समझता हूँ कि उनको अपने बारे में सोचना चाहिए कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो किस ढंग की चली। एक तो इस बात पर ताहिर साहब से बात करेंगे। दूसरा FATF के बारे में भी उन्होंने बात की। आपको पता है कि पार्लियामेंट का जॉइंट सेशन बुलाकर उन्होंने जो कानून पास किया था, जो वो FATF के लोगों की आंखों में धूल झोंकना चाहते हैं ताकि वो ग्रे एरिया में से बाहर निकल जाएं, ऐसे उन्होंने एक्ट पास किए हैं। और तीसरा, हमने देखा है कि China जो है वो बॉर्डर्स के ऊपर, ख़ास करके लद्दाख के बॉर्डर्स के ऊपर और भूटान की तरफ बहुत ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट कर रहा है, बहुत ज़्यादा अपनी फ़ौजें जो है वो वहाँ पर लेके आ रहा है और बहुत ज़्यादा आने वाले टाइम के ऊपर वहाँ पर हथियार जो है वो इकट्ठे कर रहा है। China जो है, क्या कल को हिंदुस्तान के साथ अगर लड़ाई हो जाए, मेरा अपना पूरा ख्याल है कि कभी भी उस लेवल की लड़ाई नहीं होगी, मेरा ख्याल है, और होपफुली होनी भी नहीं चाहिए। लेकिन अगर होती है तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे? क्या हिंदुस्तान उसको हैंडल करने की पोजीशन में है या नहीं? इसकी भी बात करेंगे ताहिर साहब के साथ। बुलाते हैं ताहिर साहब को इस प्रोग्राम में, ब्रेन बस्ट में, और सबसे पहले इमरान खान साहब की बात करेंगे, फिर उसके बाद FATF की बात करेंगे, एक एक करके बात करेंगे। सबसे पहले तो ताहिर साहब, आपका हमेशा की तरह आपके अपने प्रोग्राम में स्वागत।
नहीं नहीं नहीं, आपका प्रोग्राम है, हम सबका प्रोग्राम है, हमारे व्यूअर्स का प्रोग्राम है।
हाँ जी। नहीं नहीं नहीं, हाँ जी, हाँ जी, तो
असल में तो असल में तो उन उन्हीं का होता है, हम तो अपनी राय देते हैं और वो सोचते हैं। जी डॉक्टर साहब, आप कहाँ से?
इसीलिए इसीलिए देखिए आप हैं सीईओ जो आपने अब ये नया अगले फ्राइडे से हाँ जी एक सुपर चैट की बात शुरू की है।
जी
मेरा ख्याल है कि बड़ा इंटरेस्टिंग है ये, क्योंकि जब पार्टिसिपेशन होती है ना, हाँ जी, आपको पता है मैं बहुत रेडियो प्रोग्राम करता रहा हूँ, जब लोगों के साथ पार्टिसिपेशन होती है ना, तो मैं तब भी वहाँ पर लोगों को कहा करता जो आपका दिल करता है वो क्वेश्चन पूछो, मतलब आप किसी चीज़ पर भी क्वेश्चन पुट करो।
जी, बहुत राइट राइट,
तो हम अगले फ्राइडे से जब लाइव आएंगे तो आप भी ज़रा थोड़ा सा उनके पास उसके बारे में बता दें।
बिल्कुल सही। जी बिल्कुल, ये सुपर चैट पे डॉक्टर साहब बड़ी ओपन फैसिलिटी मौजूद है यूट्यूब चैनल्स पे। उसमें क्या होता है कि हमारे जो व्यूअर्स हैं वो आके हमसे सवाल पूछ सकते हैं, वो सवालात आपके सामने मेरे सामने आएंगे और फिर हम जैसे ही अपनी बातचीत को बंद करेंगे तो हम उनको भी पंद्रह बीस मिनट उनकी उनके सवालात को एड्रेस किया करेंगे। और इसके साथ साथ जो हमारे व्यूअर्स जो ये पसंद करते हैं हमारी बातचीत, हमें स्पॉन्सर्स कर सकें तो वो उसी वक्त हमें स्पॉन्सर भी कर सकेंगे।
वेरी गुड, ये भी ये ये भी बीच में उस वक्त प्रोविज़न होगा कि अगर मतलब आप पाँच दस बीस जितने भी डॉलर जो है वो TAG TV को स्पॉन्सर करना चाहते हैं तो वो आप कर सकेंगे right way.
ये भी एक तरीका होता है, वो ये ये होगा
I think this is one of the finest step TAG TV ने लिया है, क्योंकि TAG TV चाहता है कि जितनी देर हम आपकी सेवा कर सकें हम करते रहें, क्योंकि हमारे पास कोई भी बड़ी कारपोरेशन, बड़ी तो छोड़िए, कोई छोटी कारपोरेशन भी जो है वो भी हमारे साथ नहीं है।
जी।
खुद ही इनकी हिम्मत है, इनके घर वालों की हिम्मत है कि ये TAG TV जो है पिछले इतने सालों से लगातार आपके सामने पेश कर रहे हैं।
और फिर डॉक्टर साहब बात ये भी है कि जिस तरह की हम बातचीत करते हैं, TAG TV के जितने शोज़ हैं, वो बहुत इंडिपेंडेंट थॉट्स होते हैं। आ, कुछ लोग एग्री करते हैं कुछ नहीं करते वो अपनी जगह पे होता है। आ, हम हर तरह का पॉइंट ऑफ व्यू देते हैं। तो इस तरह की जो इंडिपेंडेंट वेराइटीफुल थॉट्स के बहुत कम प्लेटफॉर्म्स हैं। तो we are one of those. तो आज की बातचीत आप कहाँ से इमरान खान की तकरीर से शुरू करना चाहते हैं?
आ, मैं क्योंकि मैं समझता हूँ कि वो बहुत रो रहा था कि भाई क्योंकि अगर उनके पास कुछ है ही नहीं खजाने में और वो जैसे सच कह रहा था कि देखिए आधा पैसा जो रेवेन्यू का आजकल आ रहा है, है वो तो किस्तों में चला जाता है और रेवेन्यू जो है वो फोर्टी परसेंट रह गया।
जी। राइट।
उसके कई कारण है मेरे पास हैं लेकिन आ, आप पहले बताइए।
नहीं देखिए इमरान खान Pakistan के प्राइम मिनिस्टर का ये जो कंसर्न है वो उनके अपने नुक्ता नज़र से बिल्कुल वैलिड है। उसकी वजह ये है कि घर हो कारोबार हो कौमें हो नेशंस हो वो बजट के ऊपर ही चलती हैं और बैल वो जो बुक्स का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। अब Pakistan का मसला पुराना है अब बहुत संगीन हो गया कि बुक्स बैलेंस नहीं रही और अब एक अलार्मिंग जो है उनके लिए है वो डॉक्टर साहब उसकी वजह ये है ना कि Pakistan के बहुत सारे जो हालात हैं पॉलिटिकल अनरेस्ट एथनिक माइनॉरिटीज़ के साथ बुरा सलूक रिलीजियस माइनॉरिटीज़ के साथ बुरा सलूक फिर वो बहुत सारी दुनिया की जंगों का हिस्सा बना रहा अभी भी डायरेक्ट इनडायरेक्ट है उस वजह से बाहर के इन्वेस्टर वहाँ पे पैसा नहीं लगाना चाहते रिस्की है।
और और लगाया नहीं आज तक लगाया भी नहीं।
<clears throat> लगाया भी नहीं आ, थोड़ा बहुत कभी ये कोका कोला वाले और इस तरह की जो मल्टी नेशनल कंपनीज होती हैं जी जी
वो कंज्यूमर देखिए जो कंज्यूमर्स गुड होती है ना वो पैसा नहीं लगाना होता वो तो पैसा बनाना होता है।
बनाना होता है बिल्कुल ठीक है बिल्कुल ठीक है और और वहीं से लोकल मार्केट से ही पार्टनर जो एलीट क्लास के ढूंढ लो और वो भी रिच हो जाएं और आवाम की जेबें और खाली हो जाएं आप आप पैसा ठीक है तो वो वो इस तरह का काम वहाँ पे चल रहा है।
क्योंकि कोका कोला बेचते जाओ पेप्सी कोला बेचते जाओ और खाली हो गया आप पैसा लेके बाहर आ जाओ।
अब इस तरह का काम भी मुश्किल हो गया। और तो डॉक्टर साहब जो Pakistan के बिजनेसमैन है वो भी Pakistan में लगाने की बजाय पैसा बाहर के मुल्कों में लगा रहे हैं, हत्ता कि बांग्लादेश में लगा रहे हैं। India में चूंकि उनके अच्छे ताल्लुकात Pakistan India के नहीं, वो India में भी लगा लेंगे।
हाँ, नहीं नहीं वो तो
चीन में लगाया हुआ Pakistan मैं बहुत सारे बिजनेसमैन को जानता हूँ जिनकी फैक्ट्रियाँ चीन में हैं छोटी छोटी एक आध की तो बड़ी फैक्ट्री भी है मैं जिनको जानता हूँ।
चीन में? हाँ हाँ। हाँ।
तो चीन में लगाया हुआ उन्होंने पैसा बांग्लादेश में लगाया हुआ है और यहाँ हमारे कनाडा अमेरिका यूरोप में Pakistan बिलियनर्स हैं कोई ठीक है ना ख़ास तौर पर वो एक जो जैगवर के मालिक अमेरिका में मिस्टर शाहिद खान वो भी आया है कि सात बिलियन डॉलर्स के उनके एसेट्स हैं तो वो कोई कार या मोटर इंडस्ट्री वहाँ नहीं लगा रहे इसलिए कि हालात नहीं ठीक।
या तो रियल एस्टेट उन्होंने खरीदी हुई है। राइट।
बातें तो बड़ी मीठी मीठी गुलाब जैसी करते हैं वहाँ के पॉलिटिशियंस भी और इस्टेब्लिशमेंट भी, लेकिन जो पैसा लगाने वाला है वो सारी रियलिटीज़ को देख के वहाँ पे इन्वेस्ट करता है। रियलिटीज़ जो हैं बाहर की दुनिया के तो छोड़िए, मैं आपको मिसालें दे रहा हूँ, जो Pakistan के बिजनेसमैन हैं वो Pakistan से बाहर लगा रहे हैं, और जो Pakistan के बिजनेसमैन इन मुल्कों में रहते हैं जिनकी ज़रा अच्छी अब कोई इंडस्ट्रीज़ अच्छे बिजनेस हो गए हैं, वो भी वापस नहीं लगा रहे पैसे। वो बातें तो बड़ी हक में करते रहेंगे, चंदे भी भेज देंगे, चूँकि उनके लिए कोई पचास हज़ार एक lakh dollar it's not a big issue.
पर ताहिर साहब एक बात मैं आपसे यहीं रोक के, सॉरी, जब इमरान खान साहब आए थे उन्होंने कहा था कि मैं पहले साल 200 बिलियन डॉलर बाहर से लेके आऊँगा, 200 बिलियन डॉलर।
जी जी। तो जी।
तो लगता है आपको एक बिलियन भी गया?
नहीं डॉक्टर साहब, एक बिलियन तो क्या, मुझे तो लगता है 200 मिलियन डॉलर नहीं गए, 200 बिलियन डॉलर तो बहुत बड़ी रकम होती है। क्योंकि उन, उनका ये दावा था कि जो Pakistan से लूटा हुआ पैसा Pakistan से बाहर गया, जो ऑफ कोर्स उनके मुताबिक Pakistan के पॉलिटिशियंस लेके गए, तो वो मैं ले आऊँगा। इमरान खान एक हीरो मेंटालिटी के आदमी हैं, वो अपनी जिसे कहते हैं ना नरगसियत, नार्सिज्म में ज़िंदा रहते हैं। उनका ये ख्याल है, उनका ये ख्याल था कि मैं जब आऊँगा तो पूरी दुनिया उनको हाथों हाथ लेगी और कहेगी कि भाई आप बताएं हम आपकी क्या सेवा करें। वो कहेंगे कि हमारे जो पैसे सियासतदान यहाँ से लेके गए हैं, बाहर इन्वेस्ट किए हैं, वापस भेजें।
पर वो वो तो उनके वो तो वो तो उनके सारे मिनिस्टर हैं।
दुनिया में इस तरह थोड़ी होता है। नहीं, वो तो एक तो उनके खुद अपने सारे मिनिस्टर हैं, उनकी अपनी एलीट क्लास में चलें। उनका टारगेट ये शरीफ फैमिली और जरदारी फैमिली था। अब शरीफ फैमिली जरदारी फैमिली के बाहर एसेट्स हैं, वो तो इमरान खान के भी हैं, वो तो इमरान खान के साथियों के भी हैं। अच्छा, वो शरीफ फैमिली या जरदारी फैमिली के कितने के एसेट होंगे बाहर? कपल मिलियंस डॉलर्स होंगे। डॉक्टर साहब, वो Pakistan के एक बिलियन रुपया जो है वो मतलब मेरा ख्याल है शायद बीस मिलियन डॉलर हार्डली नहीं बनता होगा।
बनते हैं।
तो अब इन इन पैसों से मुल्क तो नहीं चला करते। तो इमरान खान के ये दावे खुद इमरान खान के हामी बिजनेसमैन इसको जोक समझते हैं। वो इमरान खान की हमायत तो करते हैं, उसको चंदा भी दे देंगे बीस तीस हज़ार डॉलर, लेकिन उनको ये पता है कि इस वक्त हालात Pakistan में ऐसे नहीं हैं कि हम पैसा लगाएं। सिर्फ अनरेस्ट, पॉलिटिकल रिलीजियस अनरेस्ट, सिर्फ इतना ही नहीं, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत बुरी है। इसके अलावा सबसे बड़ा मसला डॉक्टर साहब बिजनेसमैन के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर का होता है। जब यही पता ना हो कि बिजली आनी है कि नहीं आनी, हमारी इंडस्ट्रीज चलेंगी या नहीं चलेंगी, चलेंगी तो किन ट्रकों पे कैसे लेके कहाँ पहुँचेंगे, रास्ते में कितने डाके पड़ेंगे, तो ये सारी बातें बिजनेसमैन सोचते हैं, ठीक है ना, जो बड़ी जेन्युइन बातें हैं।
देखते हैं डेफिनेटली। हाँ, ये बिल्कुल।
तो इन हालात में जब Pakistan में प्रोडक्टिविटी कम हो रही है, जब वहीं का पैसा वहीं पे ही चल रहा है, जिसे एक हमारा पंजाबी का एक्सप्रेशन होता है कि टोपियां घुमाना, ठीक है, कि भाई आपने इसकी टोपी उसके सर पे रख दी, फिर उसकी टोपी तीसरे के सर रख दी, तो Pakistan में पैसे की सर्कुलेशन इसी तरह हो रही है, कोई इन्फ्लक्स ऑफ मनी नहीं है।
हाँ।
या तो जो Pakistan के बाहर रहते हैं लोग, वो Pakistan डायरेक्ट या इनडायरेक्ट पैसे भेजते हैं, चूँकि उनके अजीज़ अकारब हैं वहाँ पे, ठीक है ना, या वहाँ पे कोई ना कोई वो आउटसोर्स काम कर रहे हैं, तो वो जो Pakistan में पैसा है वो कोई समझिए दो से तीन शायद बिलियन डॉलर महीने का जाता है, वो एक अच्छी खासी रकम है।
राइट,
लेकिन कौमें चलाने के लिए 220 मिलियन कंट्री का जो मुल्क है, आपको बहुत पैसा चाहिए। टैक्स वहाँ पे लोग नहीं दे रहे, इसलिए कि टैक्स देने वाली फ़ज़ा नहीं है। तो इमरान खान का ये कंसर्न कि जी 40 परसेंट रह गए हैं हमारे जो हैं, जो जो हमारी प्रोडक्टिविटी है एज अपोज टू जो हमारे एक्सपेंसेस हैं, तो वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन उनको ये कंसर्न होना चाहिए कि इसको ठीक कैसे करना है। अब वो बातें ये कर देना 200 बिलियन डॉलर ले आऊँगा मैं, इसको रियासत मदीना बना दूंगा मैं, इसका पता नहीं क्या से क्या कर दूंगा, तो इस तरह काम नहीं होते।
चलिए, ये ये तो पॉलिटिशियनों का काम है ताहिर साहब, इस किस्म के सब्ज़ बाग दिखाने और फिर बाद में लोगों को बेवकूफ़ बनाना, ये सब जगह ही चलता है, हमने देखा है। लेकिन लेकिन फिर भी प्रैक्टिकली कुछ ना कुछ ज़रूर करना चाहिए उनको।
लेकिन जी।
पहले दिन से जब से आए थे, उनको अपनी यहाँ पर इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ देखना चाहिए था, ना कि एक ही ऑब्जेक्ट कि मैं नवाज़ शरीफ और उसकी फैमिली को और जरदारी की फैमिली को अंदर कर दूँ।
जी।
ये एक ये एक प्रोजेक्ट था उनका, उसी पे वो लगे रहे।
राइट,
या हिंदुस्तान के अगेंस्ट मैं किस तरीके से दुनिया में इसको बदनाम कर सकता हूँ, या मैं किस तरीके से हिंदुस्तान में जो है वो जहादी भेज सकता हूँ, जो कि अब मुश्किल हो गया।
जी जी।
हाँ, तो ये ये जो चीज़ें थी ना, इनसे उनको अपने आप हटना चाहिए था।
डॉक्टर साहब, ये डिस्ट्रैक्शन थी ना, जो असल काम थे वो कर नहीं सकते थे, और मीडिया में ये डिस्ट्रैक्शन थी कि भाई हम कश्मीर की आवाज़ उठा रहे हैं, Pakistan का सारा मीडिया लगा हुआ इसी बात पे, चूँकि वो Pakistan की हुकूमतों का एक तरह से ताबेदार होता है। तो अब ये डिस्ट्रैक्शन है, कुछ और ग्राउंड्स पे कोई बेहतरी हो ना हो, जी हम तो इस पे बिजी हैं कश्मीर पे। फिर दूसरा ये हम ये करप्ट पॉलिटिशियंस के पीछे जा रहे हैं। अब नवाज शरीफ की जैसे बात है या शहबाज शरीफ की बात है या मुस्लिम लीग नून की बात है, जब तक इनकी हुकूमत, अभी पिछली हुकूमत इनकी थी, बिजनेस एक्टिविटी कुछ ना कुछ होती रहती थी। खाने पीने के काम या करप्शन के काम तो इमरान खान के पॉलिटिशियंस भी कर रहे हैं, जो कि आधे पॉलिटिशियंस उन्हीं जमात, आधे क्या बल्कि 75 परसेंट पॉलिटिशियंस उन्हीं जमातों से आए हुए हैं जिन जमातों के पीछे ही जा रहे हैं, और उनका अभी भी वही आ, काम है। अब ये करप्शन वरप्शन के जो इश्यूज होते हैं डॉक्टर साहब, ये पूरी दुनिया में उन्नीस बीस के फ़र्क के साथ चलते रहते हैं। इसको कंट्रोल करना चाहिए, मैं ये नहीं कहता नहीं करना चाहिए, मगर इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह कि प्रोडक्टिविटी जो है कंट्री में वो होनी चाहिए।
राइट
ठीक है? अब ये कहना है जी कि नवाज़ शरीफ और शहबाज शरीफ ने मोटरवे बनवाए थे तो इसमें से किक बैक्स पे पैसे लिए थे, तो भाई उन्होंने किक्स बैक हो सकता ली हूँ, तो मोटरवे भी तो बने हैं ना।
हाँ। लेकिन मोटरवे तो मैं
आपके ज़माने में तो किक बैक्स पता नहीं वो भी चल ही रही है अंदर ही अंदर, मोटरवे भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, कोई नई डेवलपमेंट नहीं है।
जो लोग गए हैं ना जी Pakistan में आप आपको तो खैर आप आ, आ, आपके टाइम टाइम के बाद बना है।
जी हाँ, नहीं मैंने वो देखा है। नहीं, मोटरवे मेरे ज़माने में बन चुका हुआ था डॉक्टर साहब।
अच्छा।
मैं लाहौर से इस्लामाबाद मोटरवे पे जाया करता था। ये मोटरवे बना है नाइन्टी मुझे नाइन्टी फाइव नाइन नाइन्टी सिक्स में बना है, जो पहला मोटरवे है लाहौर टू इस्लामाबाद।
लेकिन कहते हैं कि जो बना है इतना खूबसूरत और इतना बढ़िया बना है हाँ जी कि बहुत ही बढ़िया क्योंकि वो जर्मन कंपनी है यूएस कंपनी उन्होंने बनाया मिलके सबने हैं।
बिला शुबा बिला बिला शुबा। हाँ नहीं, पहले जो पहला था वो कोरियन कंपनी का था, ठीक है ना जी, ठीक है।
हाँ अच्छा। वो भी वो भी एक ही बात होगी ना।
तो मतलब उनके साथ था वो अच्छा था, उसकी फ़ीस थी अच्छी खासी, लेकिन मुझे याद है लाहौर से इस्लामाबाद जाने के लिए गज़ाब होता था। जीटीए रोड वो होती थी, अभी भी है वो, वो है वहाँ पे। उस जीटीए रोड पर ट्रैफिक इतनी बुरी होती थी और कई कई जगह पे वो जो ट्रैफिक जैम हुआ हुआ करता था। मोटरवे से मैं मुझे याद है पौने चार घंटे में लाहौर से इस इस्लामाबाद ड्राइव होती थी।
मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताता हूँ।
जी
मैं India जाता हूँ ना तो India के लोग कहते हैं कि भाई हमें काम दिखाओ करप्शन चाहे करते रहो।
जी <laughs> ठीक
भाई काम तो दिखाओ।
बिल्कुल ठीक है,
काम करता हुआ अगर कोई करप्शन कर जाता है, है दस परसेंट खा गया लेकिन लोगों के लिए क्या कुछ कर गया वो लोग देखना चाहते हैं।
राइट, बिल्कुल ठीक,
तो इसलिए तो <laughs> इमरान साहब को जो है ना ये सोचना चाहिए कि Pakistan को किस तरीके से आगे बढ़ाया जाए।
राइट,
खैर एनीवे ये तो उनका मसला है मेरा नहीं ख्याल उनसे सॉल्व होगा। लेकिन ये FATF की जो मेंबर्स कंट्रीज़ हैं थर्टी नाइन उन इसको एक को निकाल के अब तो थर्टी एट ने वोटें डालनी है ना।
हम्म
तो ये ग्रे एरिया से बाहर निकलने के लिए जो इन्होंने जॉइंट सेशन बुलाकर हैं जी कानून पास करवाए हैं वो कितना सक्सेसफुल होगा?
जी, थोड़ा फ़र्क पड़ेगा, बहुत फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैंने शायद पिछले भी आपके किसी शो में कहा था कि FATF से निकलने के लिए इनको बैकडोर डिप्लोमेसी के ज़रिए अमेरिका और यूरोपियन यूनियन की हेल्प चाहिए होगी। इन्होंने कोशिश भी की है, चूँकि अच्छा वो भी उनके लिए भी बड़ा मुश्किल हो जाता है, वो अगर Pakistan की हेल्प करना भी चाहें किसी वजह से अपने रीजनल इंटरेस्ट या स्ट्रेटजिक इंटरेस्ट की वजह, वो ये कहते हैं कि अच्छा ये तो कम से कम करके दिखा दो ना दुनिया को। यानी वो भी असल में आई वॉश का मशवरा दे रहे होते हैं कि यार इतना तो करके दिखा दो ना ताकि हम हमारी फेस सेविंग हो जाए। तो ये दुनिया सारी की सारी डॉक्टर साहब फेस सेविंग पे ही चल रही है लगता है मुझे। तो उन्होंने उनके कहने पे कुछ ये काम किए, कुछ लिस्टें मिस्टें दी, लेकिन FATF के जो अपने इन्वेस्टिगेटिव इदारे हैं वो ज़रा टफ हुए हुए हैं Pakistan के साथ, क्योंकि अब उनकी अपनी फेस सेविंग मुमकिन नहीं रही, क्योंकि अब दुनिया उनसे क्वेश्चन करती है कि भाई इतने अरसे से एक ही ड्रामा बार बार चली जा रहा है, तो ये ये क्यों चली जा रहा है?
हाँ।
तो एक जो होता है ना, एक ड्रामे की इंतहा होती है कि आपने हाफिज़ सईद को पकड़ा, फिर छोड़ा, फिर अदालतों ने कहा नहीं जी वो तो हीरो हैं, फिर अदालतों ने कहा नहीं नहीं वो तो बहुत बड़े मुजरिम है, ज़रा पकड़ लाओ उन्हें। तो ये ये ड्रामा चल रहा है कई सालों से। तो अब पॉलिटिकल will actually तो कोई नहीं है ना, एस्टैब्लिशमेंट ऐसा चाहती है कि अपने चहेतों को वो किसी तरह से मसले में डाले। तो अब ये देखना है कि ये ये इस काम से जो पार्लियामेंट में जॉइंट सेशन हुआ, इससे Pakistan को मदद तो मिलेगी एक आई वॉश के लिए फर्दर के जी देखें हमने ये भी कर दिया, क्योंकि वन ऑफ the compliance है ना।
नहीं, पर कंप्लायंस तो उन्होंने दिए थे ट्वेंटी नाइन अभी इन्होंने करने थे, पर ये ये मेजर कंप्लायंस है।
हाँ हाँ, अब वो आ, ये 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 ज़रा बड़े कंप्लायंस है,
हो सकता है ग्रे एरिया से बाहर निकाल दें,
हो सकता है ग्रे एरिया से बाहर निकाल दें, क्योंकि Pakistan की जो इकोनॉमिक सूरत हाल है वो इतनी बुरी है। Pakistan अंदर ही अंदर बैक डोर डिप्लोमेसी के तहत कह रहा है कि जनाब हम तो मारे जाएंगे, फिर तो हम किसी के भी काम के नहीं रहेंगे, फिर तो हम मुकम्मल तौर पर China की दस्तरस में चले जाएंगे। ये भी एक दुनिया को वो वो बताते हैं ना कि फिर हम कहाँ जाएंगे, मारे जाएंगे, लुटे जाएंगे। तो दुनिया का ये इंटरेस्ट भी है कि ये मुकम्मल तौर पर China की दस्तरस में ना जाए।
मतलब उनकी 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 गोद में तो आगे ही बैठे हुए हैं।
हाँ, लेकिन वो असल में गोद में ठीक तरह से बैठे नहीं हुए और ना ही China उनको मुकम्मल तौर पर गोद में ले रहा है, क्योंकि पिछले दो हफ्ते पहले China ने भी कह दिया कि भाई आप कुछ हमारे मुताबिक भी काम नहीं कर रहे।
हाँ,
तो देखिए वो इंटरेस्ट जहां इनके आपस में इंटरेस्ट मिलते हैं वहां इनके इंटरेस्ट कोलाइड भी करते हैं। अगर China और Pakistan के बहुत सारे इंटरेस्ट मिलते हैं वहां कोलाइड भी कर रहे होते हैं।
बेसिकली इंटरेस्ट जो मिलते हैं वो तो एंटी एंटी India India के अगेंस्ट वाले जो हैं, हाँ जी, उन, उस, उसी के ऊपर मिलते हैं।
जी, इनके ख़ास तौर ख़ास तौर पर या
अदरवाइज अदरवाइज जो China वहाँ पर पैसा लगा रहा उससे कोई Pakistan को इतना बड़ा फ़ायदा थोड़ा हो रहा है।
नहीं नहीं, Pakistan को उसका बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं हो रहा। ये Pakistan को पता है, पाकिस्तानियों को भी पता है। जिन लोगों को, चंद पाकिस्तानी एलीट्स को जिनको फ़ायदा हो रहा है वो इस पर खुश हैं। वो पाकिस्तानी मीडिया को कह रहे हैं कि नहीं कहें कि ये बात कहें कि China का बड़ा फ़ायदा है।
नहीं नहीं, जब पोर्ट, देखिए पोर्ट सबसे बड़ी बात हम पोर्ट की करते हैं।
जी
पोर्ट का जो इस्तेमाल होता है वो तब होता है कि जब आप एक्सपोर्ट करने के लायक हो जाए।
राइट,
अगर आज आप में कैपेसिटी नहीं है कि आप एक्सपोर्ट करेंगे, पहले तो घर का कंज्यूमर ही जो है वही इस वक्त भूखा है।
बिल्कुल ऐसा ही,
हाँ जी, मैंने जब मैंने जब ये व्यूज़ देखे किस तरीके से लोग कह रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि हम हम तो कुछ चीज़ बाज़ार में जाके खरीद ही नहीं सकते, क्योंकि किस चीज़ को हाथ हम लगाएं, इतनी महंगाई हो गई है पिछले दो साल में।
बिल्कुल ऐसा ही, राइट राइट,
हाँ जी, तो मैं ये समझता हूँ कि कहीं ना कहीं इनको इसके बारे में सोचना पड़ेगा और होपफुली चलिए हमारी हमारी तरफ से FATF जो है वो उनकी हेल्प करे तो हमें तो कोई एतराज़ नहीं। आफ्टर सफ़र कौन करता है? गरीब आदमी।
जी।
जो आम आदमी है पाकिस्तानी का, हमारी तो उनके साथ हमदर्दी है, चाहे वो दुनिया का कहीं भी किसी भी कंट्री का हो, चाहे वो डिक्टेटर कंट्री का हो, चाहे वो एक्सट्रीम रिलीजियस कंट्री का हो, हमारा हमारा मकसद है कि जो आम आदमी है उस बेचारे को पैसा मिलना चाहिए।
हाँ, उसकी ज़िंदगी थोड़ी ईजी हो जाए बेचारे की।
हाँ, आप इजी तो आ, बड़ा मुश्किल है।
बड़ा मुश्किल है, बड़ा बड़ा मुश्किल है।
हाँ
डॉक्टर साहब बात ये है ना कि Pakistan में जो आपने बात की कि आपकी और हमारी और सबकी यही ख्वाहिश होती है कि आम आदमी को कुछ रिलीफ मिले, क्योंकि वहाँ पे FATF की पाबंदियाँ रहें ना रहें, जो एलीट है उसको बहुत फ़र्क नहीं पड़ता, उनके अल्ले तलल्ले तो चलते रहते हैं, उनको कोई कोई बहुत फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन आम आदमी ही सफ़र करता है।
हाँ चलते रहे,
अब अब ये पॉलिटिशियंस हों या Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट हो या आम आदमी की बात करते हैं, मगर इनको आम आदमी से कोई सरोकार ही नहीं होता।
बिल्कुल।
मैं आपको सच्ची बात बताऊं, जो आम आदमी होता है ना Pakistan जैसे मुल्कों का, उससे तो ये लोग ज़िंदगी में कभी मिले भी नहीं होते।
हम्म।
ये तो लोअर मिडिल क्लास मैक्सिमम या अपर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास, उनसे इनका कोई थोड़ा बहुत इंटरेक्शन होता है। जो बेचारा असल आम आदमी होता है ना, जो ये ईंटों के भट्टे में काम करने वाला, ठीक,
या खेतों की मजदूरियों में जाके काम करने वाला और उनके ऊपर डिपेंड करने वाला कि ये हमें रोटी खिलाएंगे।
ये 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 है इस तक तो इन इनकी कभी इनकी पहुंच ही नहीं होती ना, उस बेचारे की पहुंच इन तक होती है <laughs> तो ना ही ना ये कभी उन तक पहुंचते हैं,
हाँ जी, असली वो तो <laughs> आप आप इन इन इनकी बात करते हैं, जो फार्मर्स में फार्मिंग में काम करता है उसकी अपने मालिक के साथ पहुंच नहीं है, वो मालिक को नहीं मिल सकता जो मालिक के आगे चमचे हैं, जीपों पे घूम रहे हैं बंदूकें लेके, वही उन्हीं के साथ ही उनका ताल्लुक है, वो तो मालिक को नहीं मिल सकते।
पहुंच नहीं है। ठीक कहते हैं आप, बिल्कुल ठीक है, ऐसा ही, बिल्कुल ठीक
तो ये जो सिस्टम है ना एक बहुत बड़ा है जी, ये कहीं ना कहीं मेरा मुझे बड़ा अफसोस होता है कि ज़मींदारा सिस्टम जो कि ख़ास करके सिंध में ज़्यादा है, पंजाब में मेरे ख्याल कम है, सिंध में बहुत है, सिंध तो है ही ज़मींदारा है, और वहाँ पर तो जो लोग काम करते हैं, जो let's assume एक हज़ार फैमिली ओन करती है, बाकी के सारे तो गुलाम हैं।
जी जी। जी। सर पंजाब में भी डॉक्टर साहब जो जो ये जो एलीट क्लास है उसका भी अपनी जो बेचारी गरीब क्लास या जो आम आदमी उससे कोई ताल्लुक नहीं होता।
नहीं, वो तो वो, वो तो बड़े बड़े कोठों कोठियों में रह रहे हैं, बड़े बड़े बंगले बने हुए हैं, दीवारें अब लंबी लंबी बनी हुई हैं, बड़े बड़े गेट मैंने देखा।
जी।
हाँ जी, मैं वो कराची का देख के हैं कुछ एरियाज जिसमें दाऊद भी रहता है, तो वहाँ तो आदमी नहीं कोई जा सकता, आदमी तो छोड़ो कोई चिड़िया नहीं जा सकती।
जी। जी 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 बिल्कुल सही।
हाँ, ये, ये हाल है। खैर एनीवे होपफुली जो हमारा आम आदमी है जो कि 40 से 45 परसेंट है, Pakistan में भी है, बांग्लादेश में भी है, नेपाल में शायद 50 से 55 परसेंट है, हिंदुस्तान में भी है, श्रीलंका में भी है, उन सब का भला हो यही हम उम्मीद करते हैं। लेकिन भले के लिए लड़ाई जो है वो ज़रूरी नहीं है। अगर लड़ाई हो जाए तो और गरीबी जो है वो बढ़ जाती है। और अब हालात ये बन रहे हैं, जो लोग जो मतलब हाक्स हैं उनका तो ये है बस कर दो हमला, चिंता मत करो। They don't think कि हमले करने से या लड़ाई के साथ क्या होगा। लेकिन एट the same time मुझे आज तक ये समझ नहीं आई, और शायद ताहिर साहब थोड़ा सा इस पर चानना रोशनी डालें कि China जो है, कहाँ China की सारी प्रोडक्शन जो है वो China के मेनलैंड पर है।
जी।
वहाँ से तीन हज़ार किलोमीटर जहाँ पर कोई आदमी नहीं रहता, वहाँ पर ला के बेइंतहा हाँ जी असला इकट्ठा कर रहा है, सड़कें बना रहा है। आगे टेंट्स होते थे, अब पक्के वहाँ पर जो है अपने सोल्जर्स के रहने के लिए जगह बना रहा है। आपने भी वो सैटेलाइट की फ़ोटोज़ देखी हैं, मैंने भी देखी।
जी जी जी।
तो इसका मतलब क्या है?
या, या। देखिए, <clears throat> China लगता है कि अपने उस रीजन में स्ट्रैटेजिक इंटरेस्ट के लिए अब बड़ा फर्म हो गया है। उसने तय कर लिया कि ये जो हिमालय की पट्टी है इस पे वो पूरी कोशिश करेगा कि अपनी ग्रिप मजबूत करे। उसको ये अंदाज़ा है कि Pakistan में भी वो पैसा लगा रहा है, बेशक वो पैसा लगा के वहीं से वापस भी लेके जा रहा है, लेकिन China की मेंटालिटी बहुत ही ख़तरनाक है। तो वो अब ये सोच रहा है कि भाई मैं अपने इंटरेस्ट को और अपनी जो जो अपनी स्ट्रैटेजिक जो है पोजीशन उसको मेंटेन रखूं, और वो मेंटेन तभी रह सकती है कि मैं इस इस इलाके पे अपना कब्ज़ा करूं। हमें पिछले दिनों डॉक्टर साहब ऐसा लगा कि शायद China थोड़ा सा रिट्रीव कर जाए भारत के साथ, इस चक्कर में कोई कारोबार हो जाए, लेकिन शायद अब जो नई मुझे सूरत हाल समझ आ रही है, I could be wrong, वो ये नज़र आ रही है कि China का भी अंदाज़ा हो गया कि भारत अब उसके साथ नरम नहीं होगा कारोबार में। तो जब भारत, पहले तो उसका ये ख्याल था कि भारत से कारोबार भी होते रहे और अपनी टर्म्स को भी हम मनवाते रहे, अब उन्हें ये अंदाज़ा हुआ कि भाई भारत तो शायद अब नरम नहीं होगा, तो फिर हम और चढ़ाई करें। दूसरा वो मैसेज इस वक्त China अपनी तरफ से फुल फ्लेज, China की जो कम्युनिस्ट पार्टी है फुल फ्लेज एक्सट्रीम पे खेल रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि अगर अमेरिकन हमारे ख़िलाफ़ इतने ही अब हो रहे हैं, और यूरोपियन यूनियन की तरफ से पिछले दिनों मैसेज गया कि अब हमारी नाइविटी ख़त्म हो रही है, यूरोपियन यूनियन के लोगों ने कहा China के बारे में, एक वीडियो कॉन्फ्रेंस हुई थी उनके आपस में। तो China ने हिसाब लगाया कि अगर ये मेरे साथ इतने टफ हो रहे हैं तो मैं अपने रीजन में तो अपनी मज, अपने आप को मजबूत करूँ ना, मस, और उसमें मैं कब्ज़ा भी करूँ, और मेरा इस रीजन में ये जो नॉर्दर्न बेल्ट है इस पे मेरा कब्ज़ा भी होता कि मेरे गुजर सकें सड़कें भी और मेरे वो जो इंफ्रास्ट्रक्चर के हैं।
मसल दिखा दो।
ये उसका ख्याल है। उसको ये पता है कि अमेरिकन ने उसको कन्फ्रंट करना है। और अभी भी अमेरिकन इररिस्पेक्टिव इलेक्शन होने या नहीं होने, वहाँ पे ऑफ कोर्स अमेरिका में इलेक्शन होने ही है, मगर इररिस्पेक्टिव कौन आना है कौन नहीं आना, मैं ये कहना चाहता हूँ। वो वो अमेरिकन काम कर रहे हैं वहाँ पे भी, लेकिन ऑफ कोर्स इलेक्शन के बाद ज़रा ज़्यादा काम तेज़ होगा। तो चाइनीज़ सिर्फ इंडियंस को अपने मसल नहीं दिखा रहे, पूरी दुनिया को बता रहे हैं। ये China के लिए एक टेस्ट है कि अगर China वहाँ से सॉफ्ट हो जाता है, पीछे चला जाता है, तो फिर China की कम्युनिस्ट पार्टी वो नहीं रहती।
और मोर ओवर साउथ, क्योंकि उसके लिए मैं समझता हूँ कि ये इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये तो एक टेस्ट है, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट है south China, सी सबसे इम्पोर्टेंट वो है, और वो अपना रूट जो है सी रूट को ओपन रखना चाहता है।
जी। south China Sea ख़ास तौर पर जी जी।
अब उसको किसी ने रोका तो हुआ नहीं, लेकिन वो अननेसेसरली जिसको एक वर्ड होता है ना दादागिरी, ये मैं मैंने जो रिपोर्ट्स पढ़ी हैं या जो मैं समझा हूँ, जो China के अंदर even in communist party Xi के अगेंस्ट एक मूवमेंट चल रही है कि ये हमें खामखा लड़ाई की तरफ लेके जा रहा है और ये खामखा हमारे दूसरे देशों के साथ दुश्मनी बढ़ा रहा है।
जी। जी।
ये एक मूवमेंट चल रही है। आपको पता है कि कम्युनिस्ट पार्टियों में जब ये मूवमेंटें चलती हैं तो उसमें बड़े लोगों के कत्ल हो जाते हैं और बाद में कभी ना कभी सक्सेसफुल भी हो जाती हैं।
राइट।
हमने देखा स्टालिन की डेथ के बाद क्रुश्चेव ऑनवर्ड जितने भी ब्रेजनेव और दूसरे जो भी लोग आए, हाँ जी, किस तरीके से उन्होंने मैनिपुलेट किया, किस तरीके से क्रुश्चेव को एक साइड पर हाँ जी उठा दिया, किस तरीके से ब्रेजनेव, फिर ब्रेजनेव को। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कम्युनिस्ट पार्टियों में चलती रहती हैं। आपका क्या ख्याल है कि वाकई ये जो खबरें मैंने पढ़ी हैं, हाँ जी, ये सिर्फ खबरें ही हैं या इसमें कुछ सच भी हो सकता है?
नहीं बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये रियलिटी है जो कि पूरी दुनिया का मीडिया और बड़ा इंडिपेंडेंट मीडिया ये इनसाइड स्टोरीज दे रहा है। इसके अलावा जो चाइनीज़ मैटर्स पे एक्सपर्ट्स हैं, चाइनीज़ देमसेल्व्स, वो भी ये बात बता रहे हैं कि इस वक्त China के अंदर अपनी चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी के अंदर, सीसीपी के अंदर बहुत सारी रिफ्ट चल रही हैं। तो वो फिर अपने मसल दिखाने होते हैं, यानी वो जो डिस्ट्रैक्शन की बात हमने Pakistan के हवाले से की थी कि अपनी आवाम को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं कश्मीर पे और बाहर से करप्शन के नाम पे पैसा लाने की, जबकि असल मसाइल आवाम के हल नहीं हो रहे। इसी तरह China में जो सीसीपी है वो डिस्ट्रैक्शन कर रही है कि भाई हमारा तो इस वक्त भारत के साथ मसला है, हमारा तो इस वक्त दुनिया के साथ मसला है, लिहाजा ये जो हमारे अंदर की जो टफ है वो जो टग ऑफ वॉर है, ये ये नहीं होनी चाहिए।
लड़ाई,
ये असल में ये इस तरह का होता है। लेकिन जो अंदर के लोग होते हैं उनको पता होता है कि ये डिस्ट्रैक्शन है, चाहे किसी भी कंट्री की जो पॉलिटिकल एलीट हो।
राइट राइट जो जो समझदार है पॉलिटिशियंस हैं जो सीजनड लोग हैं उनको पता।
हाँ, जो जो अंदर के प्लेयर हैं, हाँ, जो डॉक्टर साहब जो प्लेयर्स होते हैं ना उनको पता होता है। जैसे प्लेयर्स को पता है अमेरिका में इस वक्त जो कुछ भी हो रहा है वो इलेक्शन के लिए है, ठीक है, चाहे लेफ्ट कर रहा है चाहे राइट कर रहा है, जो भी कोई कर रहा है वो सब इलेक्शन के साथ जुड़ा हुआ है।
बिल्कुल।
ये बात आपको मुझे समझ आती है। तो प्लेयर्स तो खुद प्ले कर रहे होते हैं इस बात को।
राइट
तो ये बात सीसीपी यानी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China को पता है कि भाई ये जो मामला है ये अब हमारे अंदर की रिफ्ट्स है, क्योंकि अब हमारा दुनिया के साथ टक्कर है और हम एक इकोनॉमिक जाइंट बने थे, अब दुनिया ने हमें इकोनॉमिक जाइंट नहीं रहने देना और इसके जो जिम्मेदार हैं मिस्टर जी हैं, फलां हैं, टीम है।
राइट
जी का ये कहना है कि आप हैं वो दूसरे ग्रुप के लोग हैं। आपको पता है कुछ बिलियनर्स तो इस वक्त गायब भी हैं जो कम्युनिस्ट पार्टी के मेंबर हैं। ख़ासतौर पर वो आदमी अभी तक उसका पता नहीं चला, मुझे नाम उनका बोल रहा है, जिन्होंने ये वुहान वायरस शुरू होने पे सबसे पहले तनकीद की थी, he is a billionaire का है, ठीक है। वो अब वो कोई ऐसा तो नहीं है ना कि और सदर जी उसको आसानी से हड़प कर जाएंगे, उसका भी एक बहुत बड़ा लॉबी होगा। इसी तरह ये जो बड़े बड़े ग्रुप के लोग हैं इनके भी ठीक ठाक किस्म के आ, वो हैं अपने बिजनेसेस हैं, अपने बिजनेस है।
अपने रिसोर्सेज हैं बिजनेस हैं
देखिए ना डॉक्टर साहब, China का जितना बड़ा बिजनेस स्ट्रक्चर है, जितना बड़ा मीडिया है, वो कोई प्राइवेट एंटरप्रेन्योर तो नहीं चला रहे, वो तो यही एलीट कम्युनिस्ट पार्टी के जो मेंबर्स हैं, पॉलिट ब्यूरो के जो मेंबर हैं, उसके वही डायरेक्ट या इनडायरेक्ट हेड्स हैं। तो वो फिर उनको जब जब उनके इंटरेस्ट पे वो आएगी, आंच आएगी, तो वो लड़ेंगे। तो इसलिए अब मुझे ये लगता है China जो भारत के साथ टफ हो रहा है उसकी शायद ये वजह, पिछले हफ्ते आपको याद होगा कि सूरत कोई ऐसी बनी थी जब ये मिले थे रशिया में और कोई लगा था कि थोड़ा सा रिट्रीव करेंगे, ठीक है, थोड़ा सा रिट्रीव करेंगे।
फॉरेन मिनिस्टर मिले थे और
लेकिन इस हफ्ते हमने जब भारत की पार्लियामेंट में जो डिफेंस मिनिस्टर साहब की बातें सुनी तो उन्होंने खुल के बात की कि ये थ्रेट बहुत सीरियस है। तो अब उस थ्रेट को भारत को तो हैंडल करना है, चैलेंज करना है, इसलिए कि भारत के अपने इंटरेस्ट इसके साथ लगे हुए हैं। लेकिन भारत अभी
सिर्फ सिर्फ इंटरेस्ट ही नहीं होता जी जो पॉलिटिशियंस होते हैं ना उनकी अपनी लाइफ इस पर डिपेंड करती है उनकी अपनी कुर्सी इस पर डिपेंड करती है।
जी जी कुर्सी भी करती है, फिर डॉक्टर साहब भारत की सोवरेनिटी का भी मसला है। देखिए दुनिया की कोई भी आर्मी होगी, जो भारत की आर्मी है अब उनके लिए एक चैलेंज है कि दुश्मन सर पे आन बैठा है भारत की आर्मी इस वक्त काफ़ी स्ट्रांग है, वो काफ़ी अच्छे तरीके से रेजिस्ट भी कर रही है और भारत की आर्मी काफ़ी सालों से ही स्ट्रांग है, कोई नई बात नहीं है, प्रोफेशनल आर्मी है। लेकिन बहरहाल एक चैलेंज है कि एक बड़ा दुश्मन है, उन्हीं के मुकाबले का है, उन्हीं की टक्कर का है। तो अब ये इंटरनेशनल प्रेशर पे या China अपने अंदर के प्रेशर से किस तरह हल करता है, ये तो China का मसला है। भारत इसको किस तरह हैंडल करता है, ये भारत भारत का मसला है।
ये ये दोनों का दोनों। लेकिन एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग है जो मैंने आपसे पूछनी है before we close the show.
ji.
एक बार आपको फिर याद करा दें कि नेक्स्ट फ्राइडे को हमारा शो होगा लाइव चैट आप सबके साथ। तो आप हिंदुस्तान के 10 बजे के टाइम के मुताबिक ज़रूर यूट्यूब पर जाके एक तो हमारा जो चैनल है TAG TV उसको सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़, और उसके बाद आप हमें क्वेश्चन भेज सकते हैं, हम आपको उसके लाइव जवाब जो है वो उस वक्त देंगे। आ, जो बात है लड़ाई होगी या नहीं होगी, देखिए लड़ाई अगर होती है तो पॉपुलेशन जो है वो तो हिंदुस्तान में है, China का तो तीन चार हज़ार मील किलोमीटर तक कोई पॉपुलेशन का चक्कर ही नहीं है, उनका तो सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर बना हुआ है।
जी जी।
यहाँ तक कि सोलह हज़ार फुट के ऊपर उनके एरोप्लेन्स भी आके उतर सकते हैं क्योंकि उनके एयरपोर्ट्स बने हुए हैं। हिंदुस्तान के पास वो सिवाय एक लद्दाख के जो स्ट्रक्चर है जहाँ पर एयरपोर्ट है लेह का, वो ज़रा स्ट्रक्चर में इनकी अभी कमी है। और उस स्ट्रक्चर को बनाने के लिए अब मैंने पिक्चर्स देखी हैं कि किस तरीके से, हाँ जी, जब लेह में से जाना हो या भूटान की तरफ जाना हो तो किस तरीके से कई कई दिन उनको लग जाते हैं ट्रकों को वहाँ तक पहुँचने में।
जी जी।
तो ये स्ट्रक्चर इनको डेफिनेटली बड़ी फास्ट इम्प्रूव करना पड़ेगा।
हाँ जी डॉक्टर साहब, मुझे कोई एग्जैक्ट तो वहाँ का अंदाज़ा नहीं है फ्रैंकली, लेकिन जो हम भी इधर उधर से सुन रहे हैं हाँ। उसके मुताबिक ये भी एक अच्छी बात है कि ये भी इतलात हैं कि भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर तेज़ी से वहाँ बिल्ड भी हो रहा है, लेकिन जितना उनको रिक्वायर्ड है उतना बिल्ड हो रहा है या नहीं हो रहा, वो यकीनी तौर पर भारत की सरकार का कंसर्न है। मेरा ये ख्याल है कि सरकार के साथ साथ ये आर्मी की प्रायोरिटी में भी है। जब कोई चीज़ आर्मी की प्रायोरिटी, किसी मुल्क की आर्मी की प्रायोरिटी में आ जाती हो तो वो चीज़ें फास्ट तो होती हैं फिर आ, लेकिन मुझे कुछ एक्सपर्ट्स ने मेरे साथ टीवी पे एक दो दफ़ा ऐसा भी कहा, कहा कि हमारे पास आस-पास बहुत सारे एयर बेसेस हैं, लेकिन चैलेंज बड़ा है, चैलेंज बड़ा है चूँकि China Pakistan नहीं है, China China है, वो वो भी एक बड़ा मुल्क है, बड़ा वॉल्यूम है उसका भी, पॉपुलेशन का भी, इकोनॉमी का भी और मिलिट्री का भी, ठीक है ना जी, ठीक।
आर्मी का भी।
तो वो भारत को इस बात का अंदाज़ा है। तो अब ये है कि भारत की ये भी कोशिश है और चीन की भी कोशिश है कि ये जिस डिप्लोमेटिकली हल हो जाए, क्योंकि चीन को भी ये पता है कि ये कोई मैस इतना आसान नहीं है भारत के साथ।
नहीं नहीं, India के साथ सारी दुनिया खड़ी हो जाएगी, ऐसी क्या बात है।
ठीक है ना?
The world world will not allow China to simply, हाँ ये इंकर्शंस होती रहती हैं, लेकिन otherwise world world will not allow.
राइट राइट
हाँ जी, हाँ जी।
एब्सोल्युटली तो ये बात China को भी पता है कि भाई ये ये it's not a easy game, लेकिन वो मेरा ख्याल है कि ये सब अपने मसल्स अभी दिखा रहे हैं।
ताहिर साहब एक लाइन में, China जो है ये बिजनेस कंट्री बन चुका हुआ है।
जी। जी जी।
China को किसी किस्म के भी झगड़े करके क्या फ़ायदा होगा?
China को कोई फ़ायदा नहीं होगा। China को नुकसान ही नुकसान है, क्योंकि China का एक ही हल है कि वो बिजनेस पे फोकस दे, और बिजनेस पे वो तभी फोकस दे सकता है कि दुनिया के साथ ढंग के साथ और प्यार मोहब्बत के साथ रहे।
कोई नुकसान ही, प्यार मोहब्बत के साथ रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
आ, हमारे जितने भी दर्शक हैं उनको एक बार फिर रिमाइंड करा दें कि नेक्स्ट फ्राइडे से हमारा आपके साथ सुपर चैट लाइव प्रोग्राम होगा। आप हमें क्वेश्चन जो है वो भेज सकेंगे। Please when next time you see this program on YouTube, subscribe. Everyone is requested to subscribe on YouTube. और तैयार अगर आप चाहते हैं कि हेल्प के करें तो आप उसी पे जो है वो हेल्प भी कर सकते हैं TAG TV को। Thank you very much. Wish you all the best and have a wonderful wonderful week.
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.